Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। CMC Vellore में एमबीबीएस और अदर कोर्सेज में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। एडमिशन प्रोसेस जानने से पहले हम सीएमसी वेल्यूर के बारे में और इसकी कट ऑफ के बारे में एक बार जान लेते हैं। दोस्तों, CMC Vellore की इंडिया के top medical top five medical college में गिनती होती है। अगर रैंकिंग का ऑल ईयर्स का एवरेज निकालेंगे तो ये थर्ड रैंकिंग की मेडिकल कॉलेज है। प्राइवेट होने के बावजूद भी इसकी फीस फर्स्ट ईयर की फिफ्टी थाउजेंड, उसके बाद सेकंड ईयर से थर्टी वन थाउजेंड रहती है। यह क्रिश्चियन माइनॉरिटी का मेडिकल कॉलेज है। इसमें हंड्रेड सीट्स हैं, ओपन की ट्वेल्व सीट हैं, जिस पर ऑल इंडिया का किसी भी स्टेट का किसी भी कैटेगरी का कोई भी कैंडिडेट एडमिशन ले सकता है। S C S T category की तीन सीट रिजर्व हैं, जिस पर ऑल इंडिया कोटा का किसी भी स्टेट का S C S T category का कैंडिडेट एडमिशन ले सकता है। एक सीट सेंट्रल पूल कोटा की रिजर्व है, जिसमें सेंट्रल पूल कोटा की कंसर्न्ड मिनिस्ट्री द्वारा काउंसलिंग करवाकर ये सीट फिल की जाती है। बाकी 74 सीट माइनॉरिटी नेटवर्क कैटेगरी की हैं और 10 सीट इसमें जो CMC Vellore है डिपार्टमेंटली सीट है। इसमें इसमें एडमिशन नीट स्कोर पर होता है। कट ऑफ की बात करें तो 2020 में इसकी कट ऑफ बहुत ही लो रही थी, यानी कि ओपन कैटेगरी की कट ऑफ 626 मार्क्स और एस सी एस टी की कट ऑफ 535 मार्क्स रही थी। अब हमारे दिमाग में एक बात ये आती है कि थर्ड रैंकिंग का कॉलेज होने के बावजूद भी ओपन कोटा की कट ऑफ 626 मार्क्स ही क्यों रही थी, जबकि टॉप इंस्टीट्यूट की कट ऑफ तो 650 मार्क्स से अबव रही है। तो इसका कारण ये है कि CMC Vellore में एडमिशन तमिलनाडु काउंसलिंग अथॉरिटी द्वारा काउंसलिंग करवाकर दिया जाता है और 2020 में सभी राउंड्स की काउंसलिंग ऑफलाइन थी और 19 दिसंबर 2020 को ऑफलाइन काउंसलिंग करवाकर एडमिशन दिया गया था। इससे पहले ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग और मोस्टली स्टेट के सेकंड राउंड की काउंसलिंग कंप्लीट हो चुकी थी और जो मेरिटोरियस स्टूडेंट थे उन्होंने अपने स्टेट या फिर एमसीसी के थ्रू एडमिशन ले लिया था। इसी वजह से ऑल इंडिया के स्टूडेंट कम प्रेजेंट रहे थे और यहाँ चेन्नई रहकर काउंसलिंग करवाना होता था। दूसरी बात यह है कि तमिलनाडु स्टेट की गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन के लिए काउंसलिंग पहले दिन ही हो जाती है, इसलिए तमिलनाडु स्टेट के जो मेरिटोरियस स्टूडेंट थे पहले दिन गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले चुके थे और वो CMC Vellore में एडमिशन से वंचित रह जाते हैं। इस कारण से 2019 में भी ऐसा ही हुआ था। फर्स्ट राउंड ऑनलाइन था, इस कारण उसकी कट ऑफ 661 गई थी, मगर सेकंड राउंड ऑफलाइन होने से एक सीट वैकेंट रही थी। उस एक सीट के लिए अदर स्टेट के कैंडिडेट ने सोचा कि एक सीट के लिए चेन्नई कौन जाएगा और उसमें मेरा कहाँ नंबर आएगा, मेरे से मेरिट वाले ज़्यादा स्टूडेंट होंगे, एक सीट ही बची है। तो ये सोचकर अदर स्टेट कैंडिडेट वहाँ प्रेजेंट नहीं रहे थे, लेकिन वो सीट 442 मार्क्स वाले कैंडिडेट को मिली, क्योंकि तमिलनाडु स्टेट की गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की काउंसलिंग भी पहले दिन हो चुकी थी। तो ये कारण है टॉप इंस्टीट्यूट होने के बावजूद भी कट ऑफ लो रहने का। अब हम इसके एडमिशन प्रोसेस के बारे में जान लेते हैं। तो इसमें एडमिशन नीट स्कोर पर होता है, मगर CMC Vellore की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसकी लास्ट डेट 15 जून 21 है। उसके बाद NEET 21 का रिजल्ट आ जाने के बाद तमिलनाडु स्टेट के काउंसलिंग पोर्टल पर मैनेजमेंट कोटा के अंडर रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद वहां से आपको एप्लीकेशन नंबर यानी एआर नंबर मिल जाएंगे, वो CMC Vellore की वेबसाइट पर अपडेट करना है और नीट स्कोर भी अपडेट करना है। उसके बाद तमिलनाडु स्टेट की काउंसलिंग अथॉरिटी द्वारा शेड्यूल के अनुसार काउंसलिंग करवाकर एडमिशन दिया जाएगा। तो ये तो हो गया step by step admission process. अब हम एक बार इसके इंफॉर्मेशन बुलेटिन के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों इसकी website admissions dot C M C Vellore dot A C dot in है। जैसे ही हम इस वेबसाइट पर विजिट करेंगे आपको एडमिशन पेज मिल जाएगा। इस एडमिशन पेज पर under graduate degree course group A लिखा है, यहाँ पर हमने इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ये क्लिक करेंगे या फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ डाउनलोड समर एडमिशन बुलेटिन 21 लिखा है, इस पर क्लिक करके हम इस एडमिशन बुलेटिन को डाउनलोड कर लेंगे। तो जैसे ही एडमिशन बुलेटिन को डाउनलोड करते हैं, इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट 27 अप्रैल 21 को हो चुकी है। इसकी लास्ट डेट 15 जून 21 है। इसके बाद में जो डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने हैं वो 22 जून 21 तक करने हैं। ये जो डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने हैं ये माइनॉरिटी नेटवर्क वाले डॉक्यूमेंट्स जो सर्टिफिकेट हैं वो आपको सबमिट करने हैं। जो ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको किसी प्रकार का कोई डॉक्यूमेंट्स या एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है इसमें।
इसके बाद में इसमें आगे डेट दी जाएगी, कौन सी डेट को आपने जो नीट का रिजल्ट आएगा उसके बाद में कौन सी डेट को एआर नंबर और जो नीट स्कोर है वो अपडेट करना है, ये आपको बाद में बता दिया जाएगा इसमें। इसके बाद आगे जो ये तो था एमबीबीएस के लिए एडमिशन और नीट स्कोर पर ही होगा। उसके बाद में इसमें ग्रुप ए में डिग्री कोर्सेज हैं और ग्रुप बी में डिप्लोमा कोर्सेज हैं। तो आपको डिग्री कोर्स के लिए इन दोनों के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। जो ग्रुप ए के एग्जाम होंगे वो टेंथ अगस्त को होंगे और ग्रुप बी के एग्जाम भी टेंथ अगस्त को होंगे। ग्रुप ए के मॉर्निंग सेशन में होंगे और ग्रुप बी के आफ्टरनून सेशन में होंगे। उसके बाद में रिजल्ट, काउंसलिंग डेट वगैरह ये सारा इसमें शेड्यूल दिया गया है ग्रुप ए और बी के लिए। ये आप देख सकते हैं एमबीबीएस का एडमिशन जो होता है वो नीट स्कोर पर ही होता है। अब जो इसमें ग्रुप ए के कोर्स दिए गए हैं अलग-अलग, वो यहाँ आप देख सकते हैं। एमबीबीएस की टोटल 16 सीट हैं, एक सेंट्रल पूल की है इसमें, इसके अलावा तीन एस सी एस टी की सीट्स हैं, 74 माइनॉरिटी नेटवर्क की सीट हैं, CMC Vellore का स्टाफ कोटा टेन सीट्स हैं इसमें। इसके बाद में जो फर्स्ट ईयर के एडमिशन के टाइम में फीस है वो fifty thousand three hundred thirty rupees है। अदर कोर्स, अदर ईयर्स की जो कोर्स की फीस है वो थर्टी वन थाउजेंड है। इसके बाद में जो मंथली मैस है वो मैन के लिए सिक्स थाउजेंड है, वुमेन के लिए भी सिक्स थाउजेंड है। इसके बाद में एमबीबीएस के अलावा जो ग्रुप ए में डिग्री कोर्सेज हैं वो बीएससी नर्सिंग है, बीओटी है, बीपीटी है, बीएससी एमएलटी है, इसके बाद में बीओटी है। तो इस प्रकार से आप ये देख सकते हैं, इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी यहाँ दिया गया है, सीट्स भी दी गई हैं और फीस भी दी गई है। अगर आप एमबीबीएस के अलावा इन कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये कोर्स की कंडीशन वगैरह सारी सब कुछ इसमें दी गई है, ये आप इसमें देख सकते हैं। इसके बाद में जो वन टाइम मैस डिपॉजिट है वो टेन थाउजेंड रुपीज़ है, mess deposit one time women के लिए एट थाउजेंड रुपीज़ है, ए एच डिग्री कोर्स के लिए one thousand mess deposit eight thousand है और hostel annual fourteen thousand five hundred rupees है। तो यहाँ इसमें सब कुछ फीस के बारे में दिखाया गया है। अब जो ग्रुप बी में डिप्लोमा कोर्स हैं वो डिप्लोमा कोर्स से यहाँ दिए गए हैं। ग्रुप बी के डिप्लोमा कौन-कौन से हैं, डिप्लोमा इन नर्सिंग है, इनकी एलिजिबिलिटी दी गई है, सीट दी गई है, फीस दी गई है। तो एमबीबीएस के अलावा आप CMC Vellore में अदर कोर्सेज करना चाहते हैं, डिग्री या डिप्लोमा कोर्सेज, तो उनके लिए भी अप्लाई अभी कर सकते हैं और इसका एंट्रेंस एग्जाम लगेगा और इसकी सारी कंडीशन ये आप यहाँ देख सकते हैं। इसमें फीस वगैरह सब कुछ दी गई है। एप्लीकेशन प्रोसेस से इसमें दिया गया है। एप्लीकेशन फीस इसमें एट हंड्रेड रुपीज़ लगेगा इसमें। इसके बाद में इसमें जो ग्रुप ए कोर्स के लिए जो फीस है वो 500 पर कोर्स है, तो एमबीबीएस के लिए भी 500 रुपीज़ है, यानी कि आपको अभी रजिस्ट्रेशन के लिए one thousand three hundred rupees pay करने होंगे। ये इसमें रजिस्ट्रेशन फ़ीस और कोर्स फीस दोनों आ गई है। इसके बाद में जो आगे इसमें दिया गया है कि जो ये एप्लीकेशन फ़ीस है ये रिफ़ंड नहीं होगी। आपने एप्लीकेशन फॉर्म किस किस प्रकार से फिल करना है ये इसमें प्रोसेस दिया गया है, पूरा ही सिंपल प्रोसेस है। इसमें डॉक्यूमेंट्स जो माइनॉरिटी नेटवर्क के लिए रिक्वायरमेंट है, ये दो प्रकार के सर्टिफिकेट आपको ज़रूरत सी ज़रूरत है। इसमें ओपन कैटेगरी के लिए किसी प्रकार का कोई सर्टिफिकेट नहीं है माइनॉरिटी नेटवर्क का, आपको इसमें नीट क्वालिफाई होना चाहिए। इसके बाद में एडमिशन आपका अगर हो जाता है इसमें तो इन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि अलॉटमेंट लेटर की ज़रूरत है जो तमिलनाडु सिलेक्शन कमेटी द्वारा आपको दिया जाएगा। उसके बाद में पास सर्टिफिकेट की मार्क क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन 10+2 की नीट का जो रिजल्ट है उसकी ज़रूरत है। तो इस प्रकार से ये इसमें सर्टिफिकेट दिए गए हैं। ये सर्टिफिकेट आपको CMC Vellore में एडमिशन के टाइम में डिपॉजिट करने होंगे। इसके बाद में इसमें फर्स्ट ईयर की फ़ीस है वो fifty thousand three hundred thirty rupees दी गई है, अलग अलग दिया गया है इसमें ट्यूशन फीस और one time college admission fees, ये सारा सब कुछ इसमें दिया गया है, तो ये आप इसमें देख सकते हैं। इसके बाद में इसमें जो आपका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए अदर कोर्सेज के लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा वो स्टेप वन और स्टेप टू में इस प्रकार से होगा। ये कंडीशन आप इसमें देख सकते हैं। इसमें माइनॉरिटी नेटवर्क के लिए जो आपको क्रिश्चियन जो चर्च और ऑर्गेनाइजेशन से आपको ये कुछ सर्टिफिकेट्स लेने हैं, यानी कि स्पॉन्सर आप वहाँ से किए जाएंगे, तो ये इसमें चर्च दिए गए हैं, यहाँ से आप स्पॉन्सरशिप ले सकते हैं वहाँ से और सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। तो ये कंडीशन थी इसमें एडमिशन के लिए। अब हम इसमें अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने का इसमें सिंपल सा तरीका है, ज़्यादा सब कुछ इसमें कुछ भी नहीं है। Admission dot C M C Vellore dot A C dot in पर आप जैसे ही visit करेंगे, under graduate degree course group A पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसमें कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद में अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है। यहाँ अपने कैंडिडेट नेम, जेंडर और email address, mobile number, date of birth fill करके चेक बॉक्स पर क्लिक करके रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। ध्यान रहे कि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप वो भरें जो आपको लास्ट काउंसलिंग तक काम आएंगे, यानी कि ये बिल्कुल फंक्शनिंग कंडीशन में रहनी चाहिए। रजिस्टर पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास में एक टेम्परेरी लॉगिन आईडी आ जाएगा। वो लॉगिन आईडी आपने संभाल के रखना है, इसको आप नोट कर लें, फ्यूचर में ये काम आएगा। इसके बाद में आप जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको टेम्परेरी लॉगिन आईडी, यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, साइन इन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही साइन इन पर क्लिक करेंगे ये फॉर्म फाइव स्टेज में आपके पास ओपन हो जाएगा। फर्स्ट स्टेज में आपको पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है। पर्सनल डिटेल्स में आपका नाम, फादर नेम, नाम अपने आप ऑटोमेटिक आ जाएगा। फादर नेम, मदर नेम, ये जो नेशनलिटी वगैरह है, ये सारा सब कुछ आपने फिल करना है। इसके बाद में सेकंड स्टेप में आपको कोर्स अप्लाई, कौन से कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं आप, ओनली एमबीबीएस के लिए कर रहे हैं तो एमबीबीएस करना है, बाकी कोर्सेज के लिए कर रहे हैं तो जो भी कोर्स के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो कोर्स की डिटेल आपको देनी है। उसके बाद थर्ड स्टेप में फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं। फ़ोटो और सिग्नेचर के लिए आपके लिए जो कंडीशन मांगी गई है, इतने केबी में करने हैं, उतने केबी में आपने फ़ोटो और साइन अपलोड करने हैं। उसके बाद पेमेंट करना है और फिर रजिस्ट्रेशन फॉर्म का आपने प्रिंट लेना है। इस प्रकार से ये फाइव स्टेज में ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म सिंपल सी भरा जाता है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर आपको ज़्यादा भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप इसमें इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। अगर आपको तमिलनाडु स्टेट में एडमिशन लेना है या फिर साउथ में एडमिशन के लिए कुछ एडमिशन प्रोसेस के बारे में जानकारी लेना है तो मेरे अच्छे दोस्त हैं जिनका चैनल है get sorry just get MBBS admission के नाम से, गाज़ियाबाद में उनका ऑफिस है, आप वहाँ भी मिल सकते हैं या फिर उनका चैनल सर्च करके उनके चैनल पर कमेंट्स करके आप उनके मोबाइल नंबर भी ले सकते हैं। आ, इसमें जस्ट गेट एमबीबीएस के नाम से उनका चैनल है, तो आप उनसे हेल्प ले सकते हैं किसी प्रकार की, वो हर प्रकार की काउंसलिंग करवाते हैं। तो ये प्रोसेस था इसमें एडमिशन लेने का, जो मैंने आपको सब कुछ इसमें समझा दिया है, कट ऑफ के बारे में बता दिया है और सब कुछ ये प्रोसेस के बारे में बता दिया है। अगर हम इसकी 21 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात करें तो मैं कहूँगा कि इस साल जो 21 में इसकी कट ऑफ रहने वाली है वो 640-50 के नियर बाई रहने वाली है। तो आप उसी प्रकार से प्रिपरेशन करें। आप CMC Vellore में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए अभी आपको अप्लाई करना होगा। कट ऑफ का मैंने आपको बताया है 2019 और 2020 में ये कैसे कट ऑफ रही थी, ये भी एक इफ़ेक्ट करता है इसकी कट ऑफ पर। ये कट ऑफ कम या ज़्यादा हो सकती है। हम इसकी स्टूडेंट की अवेलेबिलिटी के अनुसार देखते हैं तो 2018-17 में इनकी कट ऑफ ज़्यादा रही थी, 2019 में भी काफ़ी ज़्यादा रही थी, लेकिन एक सीट वैकेंट की वजह से ये काफ़ी कम रही थी। 2020 में कट ऑफ कम रहने का कारण मैंने आपको बता दिया है। तो आप इसमें एडमिशन लेना चाहें तो आपको अभी अप्लाई करना होगा और उसके बाद में आपको जैसे ही तमिलनाडु स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी द्वारा ये शेड्यूल जारी किया जाएगा काउंसलिंग के लिए, तब आपको वहाँ प्रेजेंट रह के काउंसलिंग करवानी है। ये कभी ऑनलाइन भी होती है, कभी ऑन ऑफलाइन भी होती है, तो आपको उस प्रकार से इसकी वेबसाइट पर विजिट करके देख लेना है। बाकी मैं भी आपको सारा समय पर सब कुछ समझा दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। मैं इस वीडियो को यहीं एंड करते हुए आपसे विदा लेना चाहूँगा। वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।